तो आज की वीडियो में हम देखेंगे word of the day कल भी हमने एक आपको word पता है था आज देखते हैं आज का जो word है वो है हमारा अभोर ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं मेनिंग क्या होता है तो आप यह जान लीजिए कि अभोर जो होता है वो एक ट्रांजिटिव वर्ब होता है जो कि एक ग्रामर का टॉपिक है उस पर हम नहीं जाएंगे तो नफरत करना किसी चीज़ को ना पसंद करना ठीक है जब आप किसी चीज़ को पसंद ना करते हूं तो एक एक जामपल ले लेते हैं एक जामपल हो जायाएगा आई कि अभोर ऑल forms of racism मैं racism की सभी forms को प्रकार को नफरत करता हूं उनको ना पसंद करता हूं I abhor all forms of racism मैं racism की नसलवाद की सभी जो किस्म हैं उनको मैं ना पसंद करता हूं तो racism यानिके नसलवाद होता है ठीक है आई यह बात करते हैं कुछ synonym की तो synonym में सबसे पहले आजाएगा hat यानिके नफरत करना detest वो भी सेम होता है नफरत करना hate detest dislike हो सकता है ना पसंद करना एक वर्ड होता है disdain d-i-s-d-a-i-n disdain hate detest dislike disdain इसके लाब होता है lot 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 और इसके लाब है discussed ठीक है यह जाएबा discussed ठीक है तो यह simple words है hate detest dislike disdain lot discuss इसके लाब हो रहाता है अच्छा सा वह है despise d-e-s-p-i-s-e despise ठीक है तो इसी से जैसे कि माले जिए हैट से बनता है hateful adjective बन जाता है detested detestful हो जाता है तो despise से ही बनता है despisable ठीक है despisable यानि कि घर्नित ना पसंद जो चीज एड्जक्टिव है गिर्नित ठीक है despisable तो एक अच्छा वर्ड ले रहते हैं despise despise का example लेंगे the two groups जो दो दल है despise each other इनके लिए examples लेकिन उनको लेना ज़्यादा ज़्यादा जरूरी नहीं था universe का हम example देखेंगे जो कि आपके लिए जरूरी है the two groups despise is each other दो जो दल है वो दूसरे को despise करता है she despised her husband for the way he treated her sister she despised her husband उसने अपने पती को despise किया नफरत की for the way the यानिके जिस तरीके के लिए FOR THE WAY तरीके के लिए THE WAY जिस तरीके लिए आवे कर देंगे रोंग होजाएगा आवे कर देंगे एक तरीके के लिए वो गलत होजाएगा तो बीच-बीच में हम आपको Grammarry बता देंगे FOR THE WAY उस तरीके के लिए HE TREATED HER SISTER जिस तरह से उसने उसकी बेहन को ट्रीट किया वैभार किया इसलिए वो उसे नफरत करती है एक एक्जांपल और ले लेंगे ही डेस्पाइस्ट हिमसेल्फ फॉर बिंग सच अ कवार्ड ही डेस्पाइस्ट हिमसेल्फ उसने खुद को ही या खुद से ही नफरत की ही डेस्पाइस्ट हिमसेल्फ ही मतलब उसने डेस्पाइस्ट नफरत की हिमसेल्फ स्वाम से खुद से ही डेस्पाइस्ट हिमसेल्फ फॉर बिंग होने के लिए किस के लिए आ कवार्ड सच अ कवार्ड एक जो है कायर होने के नाते कायर फील करने के लाते हैं उसने खुद से जो है नफरत की ही despise himself for being a coward, एक जो है coward कायल होने के नाते, ठीक है, सच हटाव देंगे, तब भी ये sentence सही रहेगा, despise के बाद एक word हम आपको और बता देते हैं, ठीक है despise हो गया, एक word हम आपको और बता देते हैं, ठीक है, यहाँ पर लिए अबोमिनेट, abominate का मतलब भी जो है, नफरत करना ही होता है, abominable भहत घिर्नित के लिए जो हम यूज़ करते हैं, तो abominate हो जाएगा, despise के अब एक word आता है, बहुत ही अच्छा, जो कि definitely आपको नहीं पता होगा, वो है execrate, ठीक है, यह भी transitive of, भी कुछ same meaning है, नफरत करना, ठीक है, एक्सेकरेट यानि के वही synonym है, ठीक है, despise भी synonym है, और execrate भी, execrate भी synonym है, अभोर का नफरत करना, ठीक है, same meaning वही, नफरत करना, आईए example देख लेते हैं, हम execrate का example क्या होगा, ठू देख्थाही एगजमपला, I एगजचरेट अणीबाथ अबढ़से हैं, and freedoms of others, meaning बतायता है, I execrate, मैं नफरत करता हूँ, any policy, किसी भी policy से, that interface, जो कि इंटरफेर करती है, देखल अंदाज देती है, करती है, with the rights and the freedoms of others, जो दूसरों के अधिकार में दखल अंदाजी करती है, government की कोई भी policy को, I execrate, मैं नफरत करता हूँ, तो ये सारे जो है, कुछ, synonym है, hate, detest, dislike, distan, lot, discussed, abominate, और अच्छा वर्ड है, despise and execrate, तो इस तरहां की वीडियो के लिए, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो को लाइक कर दें, थैंक यू.